Hello friends, आप लोग कैसे हो? आज हम लोग पढ़ेंगे perimeter and area. ओके, तो सबसे पहले हम लोग इसमें जानेंगे what is perimeter. Okay, perimeter क्या होती है? Perimeter, the length of, uh, the length of the boundary of closed figure is called perimeter. Okay, the length of the boundary, boundary mean जो सराउंडिंग उसकी जो बाउंड्री होती है, तो उसको जो क्लोज फिगर की जो बाउंड्रीज होती है उसको हम लोग perimeter कहते हैं। चलिए हम लोग ड्राइंग के जरिए समझते हैं। जैसे देखिए ये एक, एक ही ट्रायंगल है। Okay, A B C, A B C triangle है। तो इसकी ट्रायंगल की हर एक साइड से उसकी एक अपनी लेंथ है। तो ये जो बाउंड्री कवर, ये जो बाउंड्री क्रिएट हो रही है, ये जो बाउंड्री बन रही है, ये इसकी perimeter है। तो perimeter कहने से तो टोटल बाउंड्रीज, ओके, ये जो घेरने वाली जो ये लाइन सेगमेंट दिख रही है, ओके, ये जो टोटल बाउंड्री है इसे हम लोग perimeter कहते हैं। तो perimeter of triangle A B C क्या होगी? Three centimetre plus two point five centimetre plus three centimetre. Okay, three centimetre plus two point five centimetre plus three centimetre. Okay, तो क्या हुई? Three plus two point five, five point five plus three, eight point five centimetre. तो perimeter of triangle A B C क्या हुई? Eight point five centimetre. Okay, अब एक और एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। देखिए अब इसमें ये एक डिफरेंट शेप है, इसमें ट्रायंगल भी है। तो ये जो बाउंड्री कवर की हुई है डिफरेंट शेप्स के साथ, ओके, तो इसकी perimeter कैसे हम लोग मेजर करेंगे? देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन के लिए यहाँ पर ये भी क्रिएट किया हुआ है। तो अब perimeter निकालते समय हमें ये कंफ्यूजन होगी, हम इसके आउटर बाउंड्रीज को काउंट करें या इनर बाउंड्रीज को भी साथ में लें। तो ये हमें समझना पड़ेगा। पैरामीटर्स मीन्स जो हमेशा आउटर बाउंड्रीज है, जो बाहर के जो बाउंड्रीज है वो कितना कवर कर रहा है उसे हम लोग कंसीडर करेंगे। तो इसमें हम लोग perimeter, इस शेप की perimeter निकालने के लिए हम लोग क्या कंसीडर करेंगे? This side, this side, this, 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 not this, this. Okay, ये और ये को हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे, ये और ये लाइन को हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे। तो इसकी perimeter क्या होगी? Okay, four point five centimetre plus one centimetre plus one centimetre. Okay, इसको लिया हमने, इसको लिया, इसको लिया और इसको लिया, plus one point five centimetre. Okay, प्लस इससे इस, इस और ये वाली लाइन हमें लेनी है, ये वाली लाइन नहीं लेनी, ये वाली लाइन लेनी। ओके, 1.5 सेंटीमीटर। ओके, हमने किस किस लाइन को लिया? This, this, this and this, this and this. Okay, तो अब perimeter of this shape four, 4.5 centimetre plus 1, 5.5 plus 1, 6.5 plus 1.5, 6.5 plus 1, 7.5 plus 0.5, 8.8 plus 9, 9.5 centimetre. Okay, okay, इस सबको हम लोगों ने एडिशन किया। This is perimeter of this shape. Okay, अब, अब देखिए, अब ये तो सिंपल हम लोग, हम लोगों ने समझे perimeter कैसे हम लोग कंसीडर करते हैं। अब हम लोग देखेंगे perimeter निकालने की फार्मूला क्या है। Perimeter के लिए देखिए, एक पर्टिकुलर शेप के लिए एक पर्टिकुलर फार्मूला, फार्मूला होती है। ऐसे तो हम लोग सारे बाउंड्रीज को एडिशन करने से ही perimeter हमारे निकल आते हैं। देखिए perimeter of the rectangle, okay, perimeter of rectangle, rectangular shape किसकी होती है? जिसके आमने सामने की लाइन इक्वल होती है। ओके, मतलब this equal to this and this equal to this. Okay, this is the rectangular shape. Okay, तो इसकी फार्मूला इसके निकालने की 2 into length into breadth, breadth is this and the length is this. Okay, this is length and this is breadth. 2 into length plus breadth. Okay, and the perimeter of the square, square means the all sides are equal, square means all sides are equal, is equal to 4 into side, 4 into sides. Okay, okay, चलिए हम लोग नेक्स्ट एक प्रॉब्लम देखते हैं। A square lawn, lawn, a square lawn has a side that is 8 meter long. एक लॉन कैसा है, लॉन की शेप कैसे है, स्क्वायर। तो हम लोग क्या है, इस तरह की होगी जिसके all sides are equal. Square lawn has a sides that is 8 meter long. Okay, उसकी एक साइड की लेंथ कितना है, 8 metre. How much wire will be needed to fence the lawn? Okay, how much wire to be needed to fence the lawn? Also find the cost of fencing at the rate of rupees 2 per meter. Okay, तो जो भी स्क्वायर है Suppose this is the square, उसकी वन साइड की लेंथ क्या है? ओके, तो we know, हम लोग क्या जानते हैं, square has all sides are equal. Square की क्या होती है, ऑल साइड्स इक्वल होती है। तो it means ये भी एट से एट मीटर, एटीन मीटर, ये भी eighteen metre and this side is also eighteen metre. Okay, तो अब हम लोग को क्या देखना है, perimeter के लिए क्या है, हमें क्या करना है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में how much wire we needed to a fence the lawn. अच्छा, लॉन को फेंस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, चारों तरफ से इसकी बाउंड्री करनी है, इसके बीच में तो होती नहीं है। फेंस करने के लिए इसके चारों तरफ से बाउंड्री देनी पड़ती है, तो इसके लिए हमको क्या perimeter की जरूरत पड़ेगी। इस स्क्वायर की perimeter क्या है, तो perimeter, perimeter of square is equal to four into side. Perimeter of square is equal to four into side, तो फोर इंटू इसकी साइड कितनी है, एटीन मीटर। तो क्या होगा, four into eight, sorry four into eighteen, eighteen four जा, एटीन फोर जा seventy two metre. Okay, eighteen four जा सेवेंटी टू मीटर। अब इसमें क्या बोल रहा है, also find the cost of fencing at the rate of two rupees per metre. एक मीटर को फेंसिंग करने के लिए हमें वन मीटर को फेंसिंग टू रुपीज़ लगती है, तो सेवेंटी टू मीटर्स को फेंसिंग करने के लिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लिकेशन। तो therefore cost of fencing seventy two metre is equal to seventy two into two, okay, two two is a four, two seven जा fourteen, okay, two two is a four, two seven जा fourteen rupees. Okay, the cost of fencing seventy two meter is rupees one forty four. Okay, this is now next sums. The perimeter of a square lawn is 72 meter. अच्छा, एक स्क्वायर लॉन है जिसकी perimeter क्या है, 72। यहाँ पर already perimeter is given. Okay, find the length of the side of the square. Okay, तो एक स्क्वायर लॉन है तो इसके हमें साइड्स नहीं पता है। ओके, इसकी perimeter कितना है, इसकी perimeter कितना है? 72 मीटर। ओके, तो perimeter की फार्मूला हमने आपको बताया, अभी भी अभी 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 एक्सप्लेन किया है। Four into side, four into perimeter is equal to four into side equal to 72 metre. Okay, तो perimeter is equal to एक स्क्वायर है, उसकी perimeter हमारी कितनी है? 72 मीटर है। तो हमें क्या पता करना है? Find the length of the side of the square lawn. इस लॉन की एक साइड की लेंथ क्या है? ओके, इसकी एक बाउंड्री की लेंथ क्या है? तो अब हम लोग क्या करेंगे, इस तरह से है तो side is equal to S 72 divided by 4, 4 इधर से इधर आ गया 72। Okay, perimeter is equal to 72 metre is given. तो हमें पता करना है इस स्क्वायर की साइड्स कितनी है, एक साइड की इसकी लेंथ कितनी है। ओके, तो perimeter का फार्मूला क्या है हमारे, 4 into side, 4 into side is equal to 72 metre is given. Then S is equal to, यहाँ से इधर आने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, डिवीजन। आप लोगों ने अलजेब्रा में देखा है और लाइनर इक्वेशन में भी सीखा है। ओके, तो एस इक्वल टू 4 से हमने 72 को डिवीजन करना है, तो 4 वन जा 4, रफ में कर लीजिए वर्क, नो कंफ्यूजन। 4 वन जा 4, 3 2 4 8 जा 32, इट मीन्स 18 मीटर। इसकी एक लेंथ कितनी है साइड स्क्वायर की, वन साइड की length 18 metre. The answer is 18 metre. Okay, now एक और सम्स हम लोग देखते हैं। The length of a side, the length of one side of a square field is 25 metre. Okay, the length of one side of a square, again land की फील्ड की शेप क्या है, स्क्वायर में है। ओके, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, वो रेक्टेंगल बोल रहा है ना स्क्वायर बोल रहा है, उसके हिसाब से हम दोनों में से एक फार्मूला यूज़ करेंगे। ओके, स्क्वायर की फार्मूला क्या है, 4 इंटू साइड्स और आ, फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ, स्क्वायर की formula 4 into sides and perimeter of rectangle is equal to 2 into length plus breadth, 2 into length plus breadth. Okay, तो यहाँ पर स्क्वायर बोल रहा है, तो स्क्वायर के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, the length of one side of a square field is 25 metre. एक साइड की स्क्वायर की लेंथ क्या है, 25। Find the cost of fencing at the rate of, find the cost of fencing at the rate of rupees 10, मतलब ten eighteen, sorry, at the rate of rupees 18 पर मीटर, एक मीटर को फेंसिंग करने के लिए 18 रुपीज़। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, इस स्क्वायर की perimeter क्या है। तो perimeter is equal to 4 into side, okay. तो 4 साइड की लेंथ कितनी है, 25 metre, this means 100 metre. Perimeter is equal to 100 metre. तो cost of fencing 1 metre is equal to 18 rupees पर मीटर, ओके। तो cost of fencing 1 metre rupees 18. Therefore, the cost of fencing 100 meter, therefore cost of fencing 100 meter is equal to 18 into 100 is equal to 1800. This is the rupees, okay? This is rupees, rupees 1800, okay? This is the answer. The क्या पूछ रहा है इसमें, the cost of fencing at the rate of 18 per 100. Find the cost of fencing, okay? तो find the cost of fencing, इसमें फेंसिंग करने की कॉस्ट क्या लगेगी ये पूछ रहा है। तो फेंसिंग करने की कॉस्ट हमारी क्या लगेगी, 1800 रुपीज, 1800, ओके। तो चलिए ये हमारा perimeter of the, uh, perimeter, perimeter and area की perimeter कंप्लीट हुई। अब नेक्स्ट वीडियो में इसकी Part -2 में हम लोग area, area पढ़ेंगे, what is area and, uh, what is area पढ़ेंगे और area कैसे फाइंड आउट होते हैं, उसके कॉस्ट कैसे निकलते हैं वो हम लोग देखेंगे। ओके, बाय बाय। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। Okay, bye bye.